आज सुप्रीम पोर्ट एक महत्पूर्ण फेसला दिया है जो मोदी जी ने करप्षन के नए आयाम देश की सरकार ने चुनावी चंदे के रूप में देश के सामने रखे थे सुप्रीम पोर्ट ने उसको अवेधानी घोशित कर दिया यह मेसेज क्या है आज देश के आजादी से आज तक कभी किसी सरकार या किसी वेवस्था के खिलाप और खासकर आर्थिक चंदे राजनितिक पार्टियों को मिले इस वेवस्था के खिलाप इतना बड़ा सुप्रीम पोर्ट का कोई मेंडेट या कोई नेड़े नी आया है मैं मानता हूँ कि देश के सामने पहला चेहरा नरेंडर मोती जी और उनकी सरकार का आया है कि जो इलेक्ट्रोनिक बोन के रुपे उन्होंने भारती जन्ता पार्टिय ने अर्वो खर्वो रुपे लिए जो सबसे ज़्यादा है सब पार्टियों से सोग उना ज़्यादा है वो अपने आपने करप्चन का एक परियाय था देश में जब सरकार बनी थी करप्चन के अगेंस, काले धन के अगेंस नरेंद्र मोदी भेष्टाचार रहिष सरकार की बाती थी सबसे बड़ा भेष्टाचार देश की सरकार ने आम जन्ता के आपकों के सामने क्या है ये सुप्रीम पोर्ट में बोला है कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी ने भोपाल में प्रेसवार्ता को संबोधित करते हुए कहा कि लोकसभाचुनाव से पहले सुप्रीम कोर्ट ने गुरुवार को छे साल पुरानी इलेक्टोरल बॉंड स्कीम पर ततकाल प्रभाव से रोक लगा दी है सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा कि ये स्कीम असमवैधानिक है जीतू बोले न्याय की शीर्ष व्यवस्था ने इस एतिहासिक फैसले के जरिये बीजेपी को पूरी तरह बेंकाप कर दिया है मोधी सरकार को अब अपने इसी असली चहरे के साथ जनता से माफी मांगनी चाहिए आपको बता दें कि आज सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉंड पर रोक लगा दी है डॉट कोर्ट ने चुनावी बॉंड को असमवैधानिक बताया है और इस पॉलिसी को रद कर दिया है डॉट कोर्ट का कहना था कि चुनाव बॉंड की योजना सूचना के अधिकार के खिलाफ है कोर्ट ने चुनाव आयोग से कहा कि वो 2019 से अब तक की जानकारी तलब करे बॉंड जारी करने वाले SBI को यह जानकारी देनी होगी की अपरेल 2019 से लेकर अब तक कितने लोगों ने कितने कितने रुपए के चुनावी बॉंड खरीदे SBI तीन हफ़ते में यह जानकारी देगी उसके बाद चुनाव आयोग जनता तक यह जानकारी पहुँचाएगा दरसल चुनावी बॉंड को सरकार ने RTI के दाएरे से बाहर रखा है यानि आम जनता RTI के तहट चुनावी बॉंड से संबंधित जानकारी नहीं मांग सकती है जबकि कोर्ट ने अपने फैसले में कहा बोटर्स का हक है कि वो पार्टियों के फंड के बारे में जानकारी रखें चुनाव आयोग को भी Electrical Bond से संबंधित जानकारी वेवसाइट पर देनी होगी सरकार की दलील थी कि इलेक्टोरल बॉंड के जरिये पॉलिटिकल फंडिंग में ब्लाक मनी और गड़बड जाला रुख सकेगा जबकि कोर्ट ने कहा काला धन रोकने के दूसरे रास्ते भी हैं फिलहाल सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद अब चुनावी बॉंड को ना बैंक बेच सकेंगे और ना जमा कर सकेंगे जिन बैंकों में किसी का खाता है वे अब पार्टियों के खाते में चुनावी चंदा जमा नहीं कर सकेंगे ASBI को राजनीतिक गलों द्वारा इनकैश कराए गए चुनावी बॉंड का विवर्ण प्रस्तुत करना होगा वहीं इनकैश नहीं कराए गए इलेक्टोरल बॉंड की राशी खरीदार के खाते में बापस करनी होगी इसके साथ ही आज कॉंग्रेस प्रत्याशी प्रदेश उपाध्यक्ष अशोक सिंह ने भी आज अपना नामांकन फॉर्म दाखिल किया दिगविजय हैधराबाद में हैं और कमलनाथ चिंदवाडा में हैं हम सब सोन्य जी का राहूल जी का और घड़गे जी का अभार व्यक्ष करते हैं कि एक चमीनी आदमी को जिन्होंने पिछले 30-40 साल से कांग्रेस पाल्टी की निस्वान बहुत से सेवा कि और उटे जो चार पीडियों से कांग्रेस के पुर्टी परिवार का लगाव है वो किसी से मद्धि प्रतेश में छुपावा नहीं है ज्यादा कुछ ने बोलते हुए बस इतना ही अन्रोद करना चाहता हूं कि पूरा विधायक दल सारे हमारे सम्मानित परिश्जन सारे यहां उपस्तित नेतागर्ण सब एक साथ हम नेत्रत का अभार करते हैं तुरों ने अशोक सिंशी को इस तरीके से रास दबाव में सब्सक्राइब करता हूं आधर ने कमलांची का कल ट्वीट आया थे अधर नी दिगविजे सिंगी के भी ट्वीट में था एक एक कांग्रेस का कारिकरता विधायक नेता सर्व सम्मत इसे अशोक सिंगी का जहन लास्वा के लिए हुआ किसी प्रकार का सवाव जवाब चंका कुशंका मैं समझता हूं मेरे पत्रकार बंदू हों के दिमाज में भी नहीं आनी चाहिए और बीजेपी के पास भी इसके लिए कहने को कुछ ही नहीं है नहीं जूड बोल सकती है नहीं कुछ उल्टे सुदे बयान दे सकती है सर्व सम्मत इसे अशोक सिंगी का गमनलाची अशोक सिंग का नामांकन फॉर्म जमा होने के बाद प्रदेश अध्यक्ष जीतु पटवारी ने सोनिया गांधी और राहुल गांधी को धन्यवाद दिया उन्होंने कहा कि 42 साल से अशोक सिंग कॉंग्रेस की लड़ाई लड़ रहे हैं वे जमीनी और अनुगवी नेता है नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंधार ने भी अशोक सिंग को प्रत्याशी बनाए जाने पर केंद्रिय नेत्रित्व का आभार जताया है उन्होंने कहा कि सिंधिया का किला ध्वस्त करने में अशोक सिंग महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे चंबल में नई शुरुवा वहीं अशोक सिंग ने केंद्रिय नेत्रित्व का आभार जताते हुए कहा कि मुझ जैसे छोटे कार्यकर्ता को राज्यस्भा जाने का मौका दिया है मैं अपनी जिम्मेदारी निभाऊंगा